नमस्कार। कहते हैं कि कभी किसी की नकल मत करना, कभी किसी की कॉपी मत करना, क्योंकि जब आप किसी की नकल करोगे, आप किसी की कॉपी करोगे तो आप अपना अस्तित्व खो दोगे। आप हर बात उसको सोचोगे यार मैं भी ऐसा करूं, मैं भी वैसा करूं, तो आप अपना जो वास्तविक अस्तित्व है वो खो दोगे। लोग ये कहते हैं। सही बात है, नकल करना बुरी बात है, नकल नहीं करनी चाहिए, किसी की कॉपी नहीं करनी चाहिए। लेकिन आज जब आपको बताऊंगा नकल, कुछ ऐसी नकल है अगर सामने वाले में तो वो नकल आपको करनी चाहिए। वो नकल अगर आप करोगे ना तो आप आगे बढ़ोगे। कुछ ऐसी नकल है जो मैं आपको बताऊंगा, सामने वाला ये करता है तो आपको भी करना है, उसकी कॉपी करना है। ये नहीं कि यार क्या सर ने कहा किसी की नकल नहीं करना है, कॉपी नहीं करना है तो मैं नहीं करूंगा। करनी है नकल आपको, कॉपी करनी है, लेकिन किन बातों की नकल करनी है, किन बातों की कॉपी करनी है, अभी मैं आपको बताऊंगा। सामने वाला अगर अनुशासन में रहता है तो आप उसके अनुशासन की कॉपी करिए, डेफिनेटली करिए, क्योंकि वो अनुशासन में रहता है तो आप भी अनुशासन में रहने की कोशिश करिए, उससे सीखिए कि वो कैसे अनुशासन में रहता है, कैसी सारी चीजें समय पर करता है, कैसे वो व्यवस्थित रहता है। ध्यान रखना, अनुशासन डिसिप्लिन में रहने वाला व्यक्ति कभी डिस्टर्ब नहीं होता, उसका हर कार्य समय पर होता है, उसका हर कार्य व्यवस्थित होता है और उसका हर कार्य टॉप पर होता है। डिसिप्लिन में रहने वाला व्यक्ति। अगर आपका कोई यार दोस्त, आपका कलीग और आपके बॉस या फिर कोई भी व्यक्ति अगर आपको लगता है कि यार वो डिसिप्लिन में रहता है, अनुशासन में रहता है, तो कॉपी करिए, नो टेंशन, बेझिझक उसकी कॉपी करिए आप, और आप भी अनुशासन में रहिए। ये किसी की नकल करना, कॉपी करना गलत नहीं है। वो अनुशासन में रह रहा तो आप भी अनुशासन में रहोगे और अनुशासन का बेनिफिट आप जानते हो क्या होता है। किसी की ईमानदारी की नकल करिए। अगर कोई सामने वाला व्यक्ति ईमानदार है, आपको लगता है कि यार वो व्यक्ति यार बहुत ईमानदार है, तो आप भी उसकी नकल करिए, आप भी ईमानदार बनिए, इसकी कॉपी जरूर करना। सामने वाले व्यक्ति की ईमानदारी की प्रशंसा होती है कि यार वो ऑनेस्ट पर्सन है, बिल्कुल फ्रॉड नहीं करता है, सीधा साधा है और ईमानदार, और ईमानदार की लाइन पे चलता है, तो आप भी ईमानदार बनिए, आप भी ईमानदार रहिए, क्योंकि ईमानदारी की कॉपी करना, नकल करना कोई गलत बात नहीं है। सामने वाला व्यक्ति अगर मेहनत करता है तो आप भी उसकी मेहनत की कॉपी करिए, आप भी उसकी नकल करिए, मेहनत की नकल करिए, और किसी बात की नकल मत करना। वो मेहनत करता है, वो दिन रात एक करता है, वो अपने लक्ष्य के लिए 24 घंटे अपने दिमाग में लक्ष्य को रखता है और 24 घंटे अपने लक्ष्य के लिए प्रयास करता है, तो उसकी मेहनत की नकल आप करिए, आपके लिए गलत नहीं होगा, आपके लिए बुरा नहीं होगा।
मेहनत, मेहनत आपको किस जगह और कैसे पहुंचा सकती है आप अच्छी तरह से जानते हैं। सामने वाला व्यक्ति अगर दिन रात एक कर रहा है मेहनत के लिए तो आप भी तो करिए, आप भी तो मेहनत करते रहिए, उसकी नकल करिए, मेहनत करने की नकल करिए, कॉपी करिए, कोई गलत बात नहीं। निरंतरता, कंसिस्टेंसी की नकल करिए। आपको लगता है यार मेरा दोस्त है या कोई भी है और वो कोई भी कार्य करता है तो रेगुलर करता है, बीच में ब्रेक नहीं करता है, तो आप भी करिए ना, आप भी उससे सीखिए ना, आप भी उसकी कॉपी करिए ना, आप भी उसकी नकल करिए ना। कंसिस्टेंसी कहते हैं ना, अगर आपको कुछ भी नहीं आता है लेकिन किसी कार्य को आप लगातार करते रहोगे, कंसिस्टेंसी में लगातार करते रहोगे तो आप भी सीख जाओगे उस कार्य को। भले ही वह कार्य आपके लिए कितना ही मुश्किल क्यों न हो, भले ही आपके लिए वो पहाड़ क्यों नहीं हो, आप सीख जाओगे। कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी जरूर रखना। सामने वाले की इस बात की आप नकल कर लेना, सामने वाले की इस बात की आप कॉपी कर लेना। अगर ये कॉपी करोगे ना तो कोई गलत बात नहीं है। कंसिस्टेंसी रखना आपके लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है। गुड बिहेवियर की कॉपी करना, अगर सामने आपने देखा होगा बहुत से जनों बात करते नहीं यार उसका व्यवहार बहुत अच्छा है, व्यवहारिक पर्सन है, तो आप भी तो कॉपी करिए ना, आप भी तो उसकी नकल करिए ना। लोग आपकी तारीफ क्यों नहीं करते हैं, लोग आपकी प्रशंसा क्यों नहीं करते हैं? क्या नहीं यार आपका भी व्यवहार अच्छा है, क्यों? आप भी तो व्यवहार अच्छा रखें। सामने वाले व्यक्ति की अगर उसकी गुड बिहेवियर की तारीफ हो रही है तो आप भी उसकी नकल करिए कि वो कैसा व्यवहार करता है लोगों से, कैसे बातें करता है। तो ये भी आपको सीखना होगा। ये भी आप अपने आपको लगता है कि यार उस इंसान की तारीफ होती है, वो अच्छा बिहेवियर करता है लोगों को, तो नो डाउट उससे सीखिए, उससे कॉपी करिए, नकल करिए गुड बिहेवियर की, आप भी गुड बिहेवियर करना सीख जाओगे, इसमें कोई बुरी बात नहीं। अच्छी कम्युनिकेशन की कॉपी करिए, नकल करिए। आपको लगता है यार सामने वाला व्यक्ति बहुत किसी से बात करता है तो इज्जत देकर बात करता है, आपके सिवा किसी से बात नहीं करता है, तू तड़ाक से बात नहीं करता, सबको सम्मान देता है, अच्छी उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स है सामने वाले की, तो आप क्यों नहीं करते हो? आप भी उसकी नकल करें, आप भी उसकी कॉपी करें, आप भी लोगों को सम्मान दें, आप भी लोगों को आप करके बात करें और आप भी लोगों को तू तड़ाक से बात ना करें। कॉपी करिए, इसमें कोई नो डाउट, कोई शर्म की बात नहीं है। अगर वो आपका दोस्त है, आपका बॉस है, या आपका कोई अननोन है और उसकी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं तो आप भी उससे, उससे सीखिए, नो डाउट, बेधड़क सीखिए, क्यों शर्म करना? अच्छी कम्युनिकेशन है उसकी तो आप भी सीखिए। तो ये कुछ बातें हैं जो दूसरों से आप नकल कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, नो डाउट आप करिए, दूसरे और किसी बातों में कॉपी मत करना। कैसी कॉपी? उसके पास अच्छी गाड़ी है तो आप भी उसकी नकल करोगे, मैं भी अच्छी गाड़ी लूँ, उसके पास अच्छा बंगला है तो मैं भी अपना, भले ही आपके पास पैसे नहीं है, उधार लगे करना, ऐसी नकल ऐसी कॉपी मत करना। कॉपी करना, नकल करना जो मैंने अभी आपको बताई है, तो यह आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। आपकी पर्सनालिटी में अच्छा डेवलपमेंट आएगा और आप एक अच्छे पर्सनालिटी के रूप में उभर कर सामने आओगे।